हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब। मैं विवेक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel UPpathshala पर। आज हम एक नई श्रृंखला चालू कर रहे हैं UP TET, CTET और सुपर टेट के लिए। मैं आपको complete CDP बाल विकास एवं शिक्षाशास्त्र कराने वाला हूं फुल डिटेल में। आज से हम शुरुआत कर रहे हैं। आज हम पहली इकाई जो कि आपकी शिक्षा मनोविज्ञान है, एजुकेशनल साइकोलॉजी, उस पर हम डिस्कस करेंगे। हम सारी की सारी CDP डिटेल में पढ़ेंगे, कोई भी क्वेश्चन हम छोड़ने वाले नहीं हैं। और हम क्या कैसे पढ़ेंगे इसको मैं समझा देता हूं आपको। हम इसको पॉइंट वाइज पढ़ेंगे, ठीक है। ना ही हम ज़्यादा थ्योरी पढ़ेंगे और ना ही हम कम थ्योरी पढ़ने की कोशिश करेंगे। जितना आपको परीक्षा की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है वो सारा का सारा मैं आपको कराऊंगा और फुल डिटेल में कराऊंगा। सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, एक एक पॉइंट बता के चलूंगा CDP में। अगर आप मेरी इस श्रृंखला को देखते हैं, कंप्लीट देखते हैं और मेरे साथ साथ जितनी भी चीज़ें मैंने अपने नोट्स में आपके प्रोवाइड कराई हैं या प्रोवाइड कराऊंगा, तो उनको अगर आप नोट डाउन कर लेते हैं या वीडियो से भी आप सारे के सारी नोट्स बना लेते हैं अच्छे से, तो मैं गारंटी लेता हूं कि आप CTET और UP TET में 30 में से 30 लेके आएंगे बाल मनोविज्ञान में, ठीक है। हाँ बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही सुना, आप 30 में से 30 लेके आएंगे। अगर आप जिस तरीके से मैं पढ़ाऊंगा उनको नोट डाउन करेंगे, उनकी अच्छे से प्रैक्टिस करते रहेंगे नोट्सों की, तो बिल्कुल 30 में से 30 लेके आएंगे, ठीक है। तो चलिए, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कर दिया करें, ठीक है, जिससे कि हमें मोटिवेशन मिलता है और वीडियो बनाने का भी मन करता है, ठीक है। complete CDP कराऊंगा बिल्कुल आपके एग्जाम से पहले, UP TET के एग्जाम से पहले करा दूंगा वो, जो कि ये CTET के लिए भी है, सुपर टेट के लिए भी है। तो CTET का एग्जाम आपका दिसंबर में होना है और सुपर टेट का तो उसके बाद ही होना है, ठीक है। तो इसलिए तीनों एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। साइकोलॉजी, ठीक है। देखो, बाल विकास में शताब्दियों पूर्व मनोविज्ञान को दर्शन शास्त्र की एक शाखा के रूप में माना जाता था, ठीक है। साइकोलॉजी को दर्शन शास्त्र की एक शाखा के रूप में माना जाता था, लेकिन मनोविज्ञान को स्वतंत्र विषय बनाने के लिए इसे परिभाषित करना प्रारंभ किया गया। इसको एक विषय बनाने के लिए विद्वानों द्वारा परिभाषित किया जाने लगा, ठीक है। साइकोलॉजी शब्द की उत्पत्ति गैरेट के अनुसार ग्रीक लैटिन भाषा के दो शब्दों साइको प्लस लोगोस से मिलकर हुई, ठीक है। किस किस से हुई साइकोलॉजी शब्द की उत्पत्ति? देखो, दो शब्दों से मिलकर हुई, एक तो होता था आपका साइको और दूसरा आपका लोगोस, ठीक है। इस साइको का मतलब होता है आपका आत्मा, ठीक है। साइको का मतलब क्या है? आत्मा। साइको किससे रिलेट करता है? आत्मा से रिलेट करता है। और लोगोस का मतलब होता है अध्ययन करना, ठीक है। लोगोस का मतलब क्या होता है? अध्ययन करना। मतलब आत्मा का अध्ययन ही हमारा क्या कहलाता है? मनोविज्ञान कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाता है? मनोविज्ञान।
ये बात आपको समझनी जरूरी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है आपका आत्मा शब्द को आधार मानकर सोलहवीं शताब्दी में सर्वप्रथम प्लेटो, अरस्तु और डेकार्टे के द्वारा मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान माना गया, ठीक है। क्या माना गया? मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान। ये आपको बात ध्यान रखनी है, मनोविज्ञान को क्या माना गया? आत्मा का विज्ञान, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका आत्मा शब्द की स्पष्ट व्याख्या नहीं होने के कारण सोलहवीं शताब्दी के अंत में यह परिभाषा अमान्य हो गई, ठीक है। जब हम आत्मा शब्द की व्याख्या नहीं कर पाए, जब विद्वान आत्मा शब्द की व्याख्या नहीं कर पाए, तब सोलहवीं शताब्दी के अंत में यह इस परिभाषा को हमने क्या कर दिया कि मनोविज्ञान जो है आत्मा का विज्ञान है, इसको हमने क्या कर दिया? अमान्य कर दिया, ठीक है। कब? सोलहवीं शताब्दी में। आई बात समझ में? चलिए, यदि आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दिया करें और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दिया करें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। सोलहवीं शताब्दी के बाद सत्रहवीं शताब्दी में इटली के मनोविज्ञान पोम्पोनोजी, ठीक है, पोम्पोनोजी सहयोगी थासड्रिक, थासड्रिक ने मनोविज्ञान को मन या मस्तिष्क का विज्ञान माना। मतलब क्या है, देखो यहाँ पर मनोविज्ञान पोम्पोनोजी, ठीक है, सहयोगी कौन थे? थोस्ड, थोस्ड रीड। थोस्ड रीड ने क्या किया, मनोविज्ञान को मन या मस्तिष्क का क्या माना, इसको विज्ञान माना। मनोविज्ञान क्या है? मन या, मन या मस्तिष्क का क्या है, विज्ञान है, ठीक है, मस्तिष्क का क्या है, विज्ञान है, ठीक है। ये बात आपको समझनी आनी चाहिए। सोलहवीं शताब्दी में जो आत्मा का विज्ञान माना जाता था मनोविज्ञान विज्ञान को, वो डेफिनेशन हमारी क्या होगी, अमान्य कर दी गई। और सत्रहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान, इटली के मनोविज्ञानी, ठीक है, इटली के मनोविज्ञानी, यहाँ मनोविज्ञानी होगा, इटली के मनोविज्ञानी थे पोम्पोनोजी के सहयोगी थासड्रिक ने मनोविज्ञान को मन या मस्तिष्क का विज्ञान माना। किसने? थासड्रिक ने। इस शब्द को आपको क्या करना है, अंडरलाइन कर लेना, अच्छे से नोट्स बना लेने हैं, ठीक है। चलिए, बाद में क्या हुआ, बाद में यह परिभाषा भी अमान्य व अपूर्ण अर्थ होने के कारण अठारहवीं अठारहवीं शताब्दी में अमान्य हो गई। अठारहवीं शताब्दी में जो हमने परिभाषा दी, जो इटली के पोम्पोनोजी के सहयोगी थासड्रिक थे, उनकी जो परिभाषा थी मन का या मस्तिष्क का विज्ञान, उसको भी अमान्य कर दिया गया। कब? अठारह सौ शताब्दी में, ठीक है। अठारह सौ शताब्दी में जब इसको अमान्य कर दिया गया तो उन्नीसवीं शताब्दी में William Wundt, William James, James Sully Titchener, Wild Wipes आदि के द्वारा मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान बोला गया। कब? उन्नीस सौ शताब्दी में क्या बोला गया? मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान बोला गया।
ठीक है, तो 18वीं शताब्दी में हमारी जो मन या मस्तिष्क की जो डेफिनेशन थी वो भी हमारी क्या कर दी गई, अमान्य कर दी गई। 19वीं शताब्दी में ये नाम आप ध्यान रखना, William Wundt, William James, James Lee Titchener और वाइब्स ने मनोविज्ञान को क्या कहा, मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान माना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। जितने भी पॉइंटों में मैंने बात लिखी है ये सारी की सारी आपकी परीक्षा की दृष्टि से मोस्ट इंपोर्टेंट हैं। इनको अच्छे से नोट्स बना लेना और इनको बाय बार रिवाइज कर लेना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है आपका, यह परिभाषा भी अपूर्ण अर्थ होने के कारण अमान्य कर दी गई। विलियम वुंट ने जर्मनी के लिपजिंग शहर में कार्ल मार्क्स विश्वविद्यालय अठारह सौ नवासी 1879 को प्रथम मनोविज्ञान प्रयोगशाला, ठीक है, विलियम वुंट ने जर्मनी के लिपजिंग शहर में, लिपजिंग शहर में ध्यान रखना है, कार्ल मार्क्स विश्वविद्यालय अठारह सौ नवासी 1879 को प्रथम मनोविज्ञान शाला प्रयोगशाला भारत में 1915 कलकत्ता सेनगुप्त द्वारा स्थापित प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला स्थापित की। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। इसीलिए विलियम वुंट को प्रयोगात्मक विज्ञान का जनक माना जाता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। विलियम वुंट को क्या माना जाता है? विलियम वुंट को प्रयोगात्मक विज्ञान का जनक माना जाता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, चलिए, किस लिए? क्योंकि इन्होंने 1879 में किसमें, बीजिंग में, और 1879 में कहाँ पे, देखो जर्मनी के लिपजिंग शहर में, और 1915 में कलकत्ता के सेनगुप्त द्वारा स्थापित मनोविज्ञान प्रयोगशाला के कारण इनको क्या बोला गया, इनको बोला गया प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक। ठीक है, चलिए ये बात आपको ध्यान रखनी है। ये बात जिस पे मैंने अंडरलाइन की है ये बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है आपका विलियम मैकडूगल ने अपनी पुस्तक आउटलाइन साइकोलॉजी, आपसे पूछ लिया जाएगा विलियम मैकडूगल की पुस्तक कौन सी है या नहीं है, तो देख लेना इनकी पुस्तक कौन सी थी, एक आउटलाइन साइकोलॉजी में चेतना शब्द की निंदा की। किसमें चेतना शब्द की निंदा की? आउटलाइन साइकोलॉजी में। ठीक है, 20वीं शताब्दी में मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान माना गया। अब देखो जो हमारा चेतना का विज्ञान माना था हमने मनोविज्ञान को, वो भी डेफिनेशन हमारी क्या हो गई, अमान्य हो गई। और 20वीं शताब्दी में एक नई डेफिनेशन निकल के आई, क्या? मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान माना गया। किसका माना गया? व्यवहार का विज्ञान। आज तक यही परिभाषा, परिभाषा प्रचलित है। ठीक है, मनोविज्ञान को किसका? व्यवहार का। जो आदमी व्यवहार करता है उसी के अनुसार हम उसको क्या करते हैं, परिभाषित करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा व्यवहार का विज्ञान मानने वाले प्रमुख वैज्ञानिकों वैज्ञानिक वॉटसन और इनके अलावा वुडवर्थ, स्किनर, मैकडूगल व थॉर्नडाइक आदि थे। ठीक है, व्यवहार का विज्ञान किस किसने माना? वॉटसन, वुडवर्थ, स्किनर, मैकडूगल और थॉर्नडाइक। ये नाम आपको ध्यान रखने हैं। चलिए अब इनकी हम डेफिनेशन देख लेते हैं, इन्होंने क्या-क्या डेफिनेशन दी व्यवहार का विज्ञान मानने से संबंधित मनोविज्ञान को। ठीक है, देखो वॉटसन का जो कथन था, वॉटसन का कथन था, तुम मुझे एक बालक दो, तुम मुझे एक बालक दो, मैं उसे वो बना सकता हूँ जो मैं बनाना चाहता हूँ। ठीक है, सही बात है बिल्कुल। बालक जो होते हैं बिल्कुल मिट्टी के घड़े होते हैं, हम चाहे जिस शेप में उनको ढाल सकते हैं। अगर हम उनको चोर बनाना चाहें तो वो चोर बन सकते हैं, अगर हम उनको डॉक्टर या इंजीनियर बनाना चाहें तो इंजीनियर और डॉक्टर बना सकते हैं। तो वॉटसन ने क्या कथन दिया? वॉटसन ने कथन दिया, तुम मुझे एक बालक दो, मैं उसे वो बना सकता हूँ जो मैं बनाना चाहता हूँ। तो क्वेश्चन किस तरीके से बनता है? क्वेश्चन आएगा, तुम मुझे एक बालक दो, मैं उसे बना, मैं उसे वो बना सकता हूँ जो मैं बनाना चाहता हूँ, यह कथन किसका है? तो किसका है यह कथन? वॉटसन ने यह बात कही थी। आप ध्यान से नोट कर लेना इसको और लिख लेना, अच्छे से प्रैक्टिस करना। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है आपका वुडवर्थ के अनुसार। वुडवर्थ के अनुसार है, मनोविज्ञान ने सर्वप्रथम अपनी आत्मा का त्याग किया। मनोविज्ञान ने सर्वप्रथम क्या किया? अपनी आत्मा का त्याग किया, फिर मन व मस्तिष्क का त्याग किया, फिर उसने अपनी चेतना का त्याग किया और आज वर्तमान में मनोविज्ञान व्यवहार के विधि रूप को स्वीकार करता है। देखो वुडवर्थ ने क्या अपनी डेफिनेशन में कहा कि क्या कहा है? वुडवर्थ ने बस यही कहा है जो हमने डेफिनेशन या जो हमने मनोविज्ञान को कहा था। सोलहवीं शताब्दी में हमने क्या बोला था उसको? आत्मा का विज्ञान। सोलहवीं शताब्दी में हमने आत्मा का विज्ञान बोला, तो इसलिए, इसलिए उसने सबसे पहले क्या किया? आत्मा का त्याग। फिर हमने सत्रह सौ शताब्दी में, सत्रहवीं शताब्दी में, सत्रहवीं शताब्दी में मन या मस्तिष्क का माना था इसको, ठीक है। तो सत, फिर उसके बाद क्या किया? मन व मस्तिष्क को इनने त्याग किया। उसके बाद हमने क्या माना था उन्नीसवीं शताब्दी में? फिर उसको हमने माना चेतना का विज्ञान, तो चेतना का त्याग किया। फिर और उसके बाद क्या आया? व्यवहार का विज्ञान, जिसको वॉटसन, वुडवर्थ, ठीक है, इन्होंने थॉर्नडाइक, इन्होंने सबने क्या माना इसको? व्यवहार का विज्ञान माना। इसीलिए व्यवहार के विज्ञान के स्वरूप में हम स्वीकार करते हैं, ठीक है, या स्वीकार करता है, ठीक है। तो ये चीज़ें इन्होंने अपने डेफिनेशन में बस वही चीज़ दी है जो जो हमने डेफिनेशन शुरू से मनोविज्ञान को डेफिनेशन के रूप में हमने जाना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, इनको आप नोट जरूर करते लेना अच्छे से। मैकडूगल ने क्या किया? मैकडूगल के अनुसार मनोविज्ञान व्यवहार व आचरण का विज्ञान है, ठीक है। मनोवि-, मनोविज्ञान क्या है? व्यवहार व आचरण का विज्ञान, ये मैकडूगल के अनुसार डेफिनेशन है। स्किनर ने क्या कहा मनोविज्ञान को? मनोविज्ञान व्यवहार व अनुभव का विज्ञान है। किसका? व्यवहार व अनुभव का विज्ञान है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है आपका वॉटसन। वॉटसन के अनुसार, वॉटसन ने क्या डेफिनेशन दी? वॉटसन के अनुसार मनोविज्ञान व्यवहार का शुद्ध, निश्चित, सकारात्मक, धनात्मक विज्ञान है। ठीक है, बड़े ध्यान से पढ़ना। वॉटसन ने क्या बोला मनोविज्ञान को? मनोविज्ञान व्यवहार का शुद्ध, निश्चित, सकारात्मक, धनात्मक विज्ञान है। ठीक है, क्रो एंड क्रो ने क्या डेफिनेशन दी? क्रो एंड क्रो ने डेफिनेशन दी मनोविज्ञान मानव व्यवहार और मानव संबंधों का अध्ययन है। मानव व्यवहार और मानव संबंधों का अध्ययन क्या कहलाता है? मनोविज्ञान कहलाता है। ये क्रो एंड क्रो ने इसकी डेफिनेशन दी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा मन के अनुसार। मन के अनुसार मन ने क्या डेफिनेशन दी? मन के अनुसार है आधुनिक मनोविज्ञान का संबंध व्यवहार की वैज्ञानिक खोज से है। ठीक है, किससे? आधुनिक मनोविज्ञान का संबंध व्यवहार की वैज्ञानिक खोज से है। ये किसने डेफिनेशन दी? मन के अनुसार है ये। ठीक है, मन ने ये डेफिनेशन दी। चलिए, स्किनर, शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों की तैयारी का आधारशिला है। शिक्षा मनोविज्ञान क्या है? शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों की तैयारी की आधारशिला है। ये डेफिनेशन किसने दी? ये डेफिनेशन दी स्किनर ने। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है आपका मनोविज्ञान की मुख्य शाखाएं व क्षेत्र। कौन कौन सी शाखाएं व क्षेत्र हैं, इनको देख लेते हैं हम। देखो, पहली शाखा है सामान्य मनोविज्ञान, ठीक, दूसरी है असामान्य मनोविज्ञान, तीसरी है आपकी तुलनात्मक मनोविज्ञान, चौथी है आपकी प्रयोगात्मक मनोविज्ञान, पांचवी आपकी समाज मनोविज्ञान, छठी है आपकी औद्योगिक मनोविज्ञान। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट है आपका सेवन नंबर, सेवन है आपकी बाल मनोविज्ञान या बाल विकास, फिर आपकी किशोर मनोविज्ञान, उसके बाद आपकी प्रौढ़ प्रौढ़ मनोविज्ञान, उसके बाद आपकी विकासात्मक मनोविज्ञान, उसके बाद निदानात्मक, उपचारात्मक या क्लिनिक मनोविज्ञान, उसके बाद बारहवां है आपका परो मनोविज्ञान या आधुनिक शाखा जो मनोविज्ञान की है वह है। ठीक है, फिर तेरहवां है आपका थर्टीन पशु मनोविज्ञान, और लास्ट है आपका नेक्स्ट शिक्षा मनोविज्ञान, फोर्टीन है आपका शिक्षा मनोविज्ञान। ठीक है, ये सारी क्या है? ये चौदह की चौदह क्या है आपकी मनोविज्ञान की शाखाएं या क्या है, क्षेत्र हैं। ठीक है, इनको भी अच्छे से नोट डाउन कर लेना। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब हम क्या पढ़ेंगे? हम पढ़ेंगे शिक्षा मनोविज्ञान के बारे में। हम किसके बारे में पढ़ने वाले हैं? शिक्षा मनोविज्ञान के बारे में पढ़ने वाले हैं आगे इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो का कंटेंट आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें ज़्यादा से ज़्यादा। ठीक है, चलिए इसी तरीके का कंटेंट मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा और फुल डिटेल में Topic wise सारी की सारी CDP आपको कंप्लीट कराई जाएगी आपके एग्जाम से पहले। ठीक है, और जैसे ही एक, एक हमारी यूनिट, एक इकाई हमारी कंप्लीट होगी, उसके बाद हम क्या करेंगे, उस इकाई से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं या कितने जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आए हुए हैं उनको सबको हम क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे अच्छे से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
नेक्स्ट है शिक्षा मनोविज्ञान। अब हमें क्या करना है, शिक्षा मनोविज्ञान के बारे में पढ़ना है, ठीक है। शिक्षा मनोविज्ञान के बारे में जान लेते हैं। मनोविज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम रुडोल्फ गोएकल ने किया था। मनोविज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? रुडोल्फ गोएकल, ठीक है, ये नाम आपको ध्यान रखना है। मनोविज्ञान शब्द का, इसका जो मनोविज्ञान शब्द का प्रयोग किसने किया था? रुडोल्फ, रुडोल्फ गोएकल, ठीक है, इन्होंने मनोविज्ञान शब्द का सबसे प्रथम प्रयोग किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका विलियम जेम्स ने दर्शन शास्त्र से मनोविज्ञान को मुक्त कराया। विलियम जेम्स ने क्या किया? दर्शन शास्त्र से मनोविज्ञान को किया क्या? मुक्त कराया, ठीक है। उसके बाद और अमेरिका में मनोविज्ञान के जनक, अमेरिका में मनोविज्ञान के जनक कौन थे? विलियम्स जेम्स ही हैं, ठीक है। अमेरिका में मनोविज्ञान के जनक कौन थे? William James. मनोविज्ञान की शाखा शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति 1900 ईस्वी में मानी जाती है। मनोविज्ञान की शाखा में कितनी शाखाएं बताई थी? टोटल कितनी शाखाएं होती हैं मनोविज्ञान की? 14 शाखाएं होती हैं, जो कि मैंने अभी आपको प्रीवियस बताई हैं, जिसकी एक मुख्य शाखा है शिक्षा मनोविज्ञान। शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति कब हुई थी? 1900 ईस्वी में मानी जाती है, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ रही होगी। चलो नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है आपका बाद में, बाद में थार्नडाइक, जड़, टर्मन, प्रोवेल, हर्बल आदि के प्रयासों से 1920 ईस्वी में शिक्षा मनोविज्ञान को स्पष्ट स्वरूप प्राप्त हुआ। किन किन के द्वारा? थार्नडाइक, जड़, टर्मन, प्रोवेल, हर्बल आदि के प्रयासों से 1920 में शिक्षा मनोविज्ञान को स्पष्ट स्वरूप प्राप्त हुआ, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा, नेक्स्ट देखते हैं क्या है। नेक्स्ट है हमारा प्रथम शैक्षिक मनोविज्ञान मनोवैज्ञानिक। देखो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक कौन है, तो वो है आपके थार्नडाइक को माना जाता है, थार्नडाइक हैं। शिक्षा में मनोवैज्ञानिक वैज्ञानिक दृष्टि का सूत्रपात रूसो ने किया। वैज्ञानिक दृष्टि का सूत्रपात किसने किया मनोवैज्ञानिक शिक्षा में? तो वो किया आपका रूसो में। प्रथम मनोवैज्ञानिक, प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक कौन थे? थार्नडाइक थे। शिक्षा में मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण का सूत्रपात किसने किया? रूसो ने किया। अपनी पुस्तक उन्होंने ईमेल में लिखा, शिक्षा संस्कृत के सिक्स धातु से लिया हुआ है। किससे लिया हुआ है? सिक्स धातु से लिया हुआ है, ठीक है। चलिए जितने भी क्वेश्चन हैं यहाँ पर, जितनी भी थ्योरी मैं मैंने आपके आपको पढ़ के सुना रहा हूँ या पढ़ रहा हूँ या बता रहा हूँ, समझा रहा हूँ, वो सारी आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। तो इसको नोट्स की तरह लिख लेना, अच्छे से नोट्स बना लेना प्रत्येक टॉपिक के, यहीं से क्वेश्चन मिलेगा आपको। चलिए शिक्षा मनोविज्ञान क्या होता है रूसो के अनुसार हम देख लेते हैं। बालक एक पुस्तक के समान है जिसका अध्ययन प्रत्येक अध्यापक को करना चाहिए। ये रूसो की डेफिनेशन है। बालक एक क्या है? पुस्तक के समान है जिसका अध्ययन प्रत्येक अध्यापक को करना चाहिए। ठीक है, क्रो एंड क्रो ने क्या डेफिनेशन दी? शिक्षा मनोविज्ञान जन्म से वृद्धावस्था तक एक व्यक्ति के सीखने के अनुभवों का वर्णन और व्याख्या करता है। ठीक है, शिक्षा मनोविज्ञान जन्म से वृद्धावस्था तक व्यक्ति के सीखने के अनुभवों का वर्णन करता है। क्या? शिक्षा मनोविज्ञान। ये किसकी डेफिनेशन थी? क्रो एंड क्रो की। ठीक है, उसके बाद फ्रोबेल ने क्या दी डेफिनेशन? फ्रोबेल के अनुसार शिक्षा एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक अपनी जन्मजात शक्तियों का विकास करता है। क्या है? शिक्षक एक ऐसी, शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक में जो जन्मजात शक्तियां होती हैं उनका क्या होता है? विकास होता है। जैसे जैसे बालक पढ़ता है, लिखता है, अगली क्लास में जाता है, वैसे ही उसका क्या होता है? विकास होता है। ठीक है, चलिए स्किनर ने क्या बोला? मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है। मनोविज्ञान क्या है? शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है। किसके अनुसार? स्किनर के अनुसार। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है आपका ट्रो के अनुसार। ट्रो ने क्या डेफिनेशन दी? शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षणिक प्रस्तुतियों का मनोवैज्ञानिक दृष्टि से अध्ययन है। ठीक है, शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षणिक प्रस्तुतियों का मनोवैज्ञानिक ढंग से क्या है? अध्ययन है। ठीक है, तो आई थिंक आपको वीडियो पसंद आ रही होगी। अगर आप चैनल पर नए नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जरूर, और बेल आइकन भी दबा देना, और जिसमें ऑल वाला बटन जो आता है उसको प्रेस कर देना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ी सी टेक्निकलिटी की, जिसमें देखो एजुकेशन शब्द जो है वो हमारे किस भाषा से लिया गया? लेटिन भाषा से, जो, जो कि इंग्लिश का शब्द है। ठीक है, इंग्लिश का शब्द है एजुकेशन और लेटिन भाषा से लिया गया है। इससे ही हमारा क्या शब्द बन, किससे बना हुआ है ये? एडुकेटम से बना हुआ है। एडुकेटम से शब्द बना है हमारा एजुकेशन। इसमें ई जो है, इसमें ई जो आया इसका मतलब है अंतर से, और यहाँ डुको जो आया है इसमें उसका मतलब है बाहर निकालना। ठीक है, अं-, अंतर से बाहर निकालना, अंदर से बाहर, सॉरी अंदर से बाहर निकालना। ठीक है, इसका मतलब क्या है? ये साइकोलॉजी से डिपेंड करता है। अर्थात शिक्षा का अर्थ होता है बालक की अंतर्निहित योग्यताओं को बाहर निकालकर उसके व्यवहार में परिवर्तन करना। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि शिक्षा का अर्थ क्या होता है? बालक की अंतर्निहित योग्यताओं को बाहर निकालकर उसके व्यवहार में परिवर्तन करना या परिवर्त उसके व्यवहार को परिवर्तित करना। ठीक है, चलिए एजुकेशन शब्द की जो उत्पत्ति है वो दो और शब्दों से मानी जाती है। किस किस से? एक तो एजुकेयर और एक एजुकेरे। ठीक है, तो एजुकेयर का अर्थ यहाँ है पालन पोषण करना, और जबकि एजुकेरे का मतलब है आगे बढ़ना। ठीक है, किन किन शब्द से और मानी जाती है? दो शब्दों से, एजुकेयर और एजुकेरे। एजुकेयर का मतलब क्या होता है? पालन पोषण करना, और एजुकेरे का मतलब क्या होता है? आगे बढ़ना। ठीक है, आई थिंक आपको ये समझ में आ रहा होगा। चलिए, इसका मतलब क्या है? मानव व्यवहार का अध्ययन कर मानव व्यवहार का अध्ययन कर उसमें परिवर्तन या समा परि, परिमार्जन करना ही शिक्षा मनोविज्ञान है। अर्थात क्या है, मानव व्यवहार का अध्ययन कर उसमें परिवर्तन या परिमार्जन करना ही क्या है, शिक्षा मनोविज्ञान है। ये आपको डेफिनेशन ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। उसके बाद आता है शिक्षा मनोविज्ञान की शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति। ठीक है, क्या है शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति। शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति क्या क्या है देख लेते हैं। पहला है आपका शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति वैज्ञानिक है। शिक्षा मनोविज्ञान जो है वो क्या है, कैसी है, वैज्ञानिक है। क्या है, साइंटिफिक है शिक्षा मनोविज्ञान। ठीक है, दूसरा है आपका इसमें नियम व सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है। जैसे हम मैथ में नियम और सिद्धांतों का प्रयोग करते हैं, वैसे ही शिक्षा मनोविज्ञान में भी नियमों और सिद्धांतों का प्रयोग किया जाता है। तीसरा नंबर है, किसी भी वैज्ञानिक पद्धति में हम उसका अध्ययन करते हैं जिसका निरीक्षण किया जा सकता है। अतः शिक्षा मनोविज्ञान व्यवहार का अध्ययन करता है जिसका कि निरीक्षण किया जा सकता है। ठीक है, किसका शिक्षा मनोविज्ञान किसका निरीक्षण करता है, व्यवहार का निरीक्षण करता है और जिसका क्या कर जाते हैं, निरीक्षण किया जा सकता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट आपका फोर्थ फोर्थ आपका शिक्षा मनोविज्ञान व्यक्ति के व्यवहारात्मक पक्ष का शैक्षणिक परिस्थितियों में अध्ययन करता है। किसका, व्यक्ति के व्यवहारात्मक पक्ष का, व्यवहारात्मक पक्ष का शैक्षणिक परिस्थितियों में क्या करता है, अध्ययन करता है। फोर्थ है आपका शिक्षा मनोविज्ञान व्यक्ति के व्यवहार का वैज्ञानिक अध्ययन करता है। क्या करता है शिक्षा मनोविज्ञान, क्या करता है, व्यक्ति के व्यवहार का वैज्ञानिक अध्ययन करता है। शिक्षा आपका शिक्षा मनोविज्ञान एक सकारात्मक विधायक विज्ञान है। ठीक है, सकारात्मक क्या है, विज्ञान है। क्या है शिक्षा मनोविज्ञान, एक सकारात्मक विज्ञान है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। जो शिक्षा के कब, कैसे और कहां आदि प्रश्नों के उत्तर उत्तर पर ध्यान केंद्रित करता है। सेवन नंबर आपका शिक्षा मनोविज्ञान अतीत की अपेक्षा वर्तमान की घटनाओं से क्या और क्यों से संबंधित है। अतीत की अपेक्षा वर्तमान की घटनाओं से क्या और क्यों से संबंधित है। ठीक है, एट आपका इसके नियम व सिद्धांत सार्वभौमिक होते हैं। शिक्षा मनोविज्ञान के नियम और सिद्धांत कैसे होते हैं, सार्वभौमिक होते हैं। ठीक है, नाइन आपका इसके द्वारा भविष्यवाणी की जा सकती है। इसके द्वारा शिक्षा मनोविज्ञान के द्वारा क्या की जा सकती है, भविष्यवाणी की जा सकती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है आपका आज हम एक यूनिट पूरी कंप्लीट कर देंगे जो कि आपकी है शिक्षा मनोविज्ञान। उसके बाद जो टॉप जो भी यूनिट है हम उनको पार्ट वाइज पढ़ेंगे, मतलब कि दो तीन पार्टों में पूरी यूनिट को कंप्लीट करने के बाद पढ़ेंगे। ठीक है, ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं रखेंगे क्योंकि ज़्यादा लंबी वीडियो स्टूडेंट देखना पसंद नहीं करते हैं और हमें बनाने में भी ज़्यादा टाइम लगता है। ठीक है, इसलिए छोटी-छोटी वीडियो रखेंगे। एक यूनिट को हम तीन या चार वीडियो में फिनिश करेंगे, उसके बाद उससे संबंधित जितने भी प्रश्न होंगे उनको प्रैक्टिस करेंगे। आज हम पहली यूनिट को इसमें फिनिश कर लेंगे, ठीक है, अच्छे से। चलिए शिक्षा के लिए शिक्षा, शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान की उपयोगिता, ठीक है। सब क्या पॉइंट है आपका? शिक्षक के लिए मनो, शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान की उपयोगिता। क्या मनोविज्ञान की उपयोगिता शिक्षा मनोविज्ञान की शिक्षक के लिए? देखो, स्वयं को पहचानने में सहायक। शिक्षा मनोविज्ञान जो है वो स्वयं को पहचानने में क्या होती है? सहायक होती है। दूसरा क्या होता है? बालक को पहचानने में सहायक। शिक्षा मनोविज्ञान बालक को भी पहचानने में सहायक होती है, ठीक है। तीसरा होता है आपका शिक्षक के दृष्टिकोण को उन्नत व व्यापक बनाने में सहायक। शिक्षक के दृष्टिकोण को उन्नत और क्या बनाती है? ये व्यापक बनाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है आपका फोर्थ नंबर, किसी भी प्रकार की कक्षा में शैक्षणिक प्रस्तुतियों को जागृत करने में सहायक होती है, ठीक है। बाल नंबर पांच है, बालकों के प्रति प्रेम, सहानुभूति व समदर्शी भाव को अपनाने में सहायक होती है। सिक्स नंबर है आपका, बालकों के चहुमुखी विकास के लिए उचित शिक्षक विधियों विधियां अपनाने में सहायक, ठीक है। नंबर सात है आपका, बालकों को अभिप्रेरित करते हुए उनमें रुचि जागृत करना, ठीक है। बालकों को अभिप्रेरित करते हुए उनमें रुचि जागृत करना, ये कौन सा है ऑप्शन क्वेश्चन आपका पॉइंट नंबर सेवन है, ठीक है। पॉइंट नंबर एट है आपका, पॉइंट नंबर एट है आपका, मूल्यांकन की नई नई विधियों का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। मूल्यांकन की नई नई विधियों का हमें क्या करना चाहिए? प्रयोग करना चाहिए, ठीक। आज के लिए इतना ही रखते हैं वीडियो में। अगर आपने वीडियो को अंत तक देखा तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं कि मैं अपने इस वीडियो में जो मैंने ये नई श्रृंखला चालू की है इसमें मैं और क्या-क्या परिवर्तन कर सकता हूँ या क्या-क्या परिवर्तन करने की कोई गुंजाइश है। आप अपना सलाह, अपने विचार कमेंट सेक्शन में देने की कृपा करें। चलिए मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।